तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे Hong Kong women versus Japan women के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा। एक चीज़ देखो, मैं कुछ नहीं दिखाने वाला हूँ, जो मैं आपको बातें बताऊंगा और कॉम्बिनेशन बताऊंगा वहां पर आप अगर यदि 100% फोकस कर लिया तो मैं वादे के साथ कहता हूं इस मुकाबले पे जीएल आएगा हमारे यूजर्स के जरिए। आपको याद होगा मलेशिया टी ट्वेंटी लीग खेला गया, कितने सारे जीएल आए होंगे मुझे पता नहीं, आप लोगों को पता होगा। जब जब मैंने वीडियो पे डिटेल पे बताया, जिस जिसने फोकस किया उन्होंने जीएल विन किया और सेम team से भी जीएल विन हुआ था। तो हांगकांग वोमेन और जापान वोमेन एक ऐसा मैच है, बस दो तीन चेंज करना है, कैप्टन वाइस सेम रख के भी आप बहुत सारा team बना सकते हो। वैसे तो एक team मैं फाइनल आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे दे ही दूंगा, तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पहले ज्वाइन कर लो, किस प्रकार आपको करना है। तो मेरे भाई जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा। इस पर क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल team, जिस team से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों चलिए आप यहाँ पर आपको ध्यान देना है, ये वीडियो कुछ खास वीडियो है। मैं जो बताऊंगा मैं 100% वादे के साथ कहता हूं कि वीडियो देखने के बाद आप खुद अपने दोस्त यार भाई बहन सबको आसानी से नहीं समझा दिए तो मैं वीडियो बनाना आज से छोड़ दूंगा। Hong Kong women versus Japan women, चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बड़ी बात है कि दोनों team में स्ट्रॉन्ग कौन सी team है, तो हमारे भाई हांगकांग वोमेन्स की team स्ट्रॉन्ग है, ये आपको भी पता होगा। तो हांगकांग वोमेन्स की team पहले बल्लेबाजी करेगी तो किस प्रकार team बनाना है, पहले गेंदबाजी करेगी तो किस प्रकार से team बनाना है। हाँ, जापान वोमेन्स का चार प्लेयर पिक करेंगे, लेकिन इनका ऑलराउंडर जो है ना ज़बरदस्त है। लेकिन एक समस्या है इस पे कि चार ऑलराउंडर से ज़्यादा हम पिक नहीं कर सकते, तो इनका तीन ऑलराउंडर बेस्ट है और इनका चार ऑलराउंडर बेस्ट है। टोटल मिलाकर देखोगे तो सात ऑलराउंडर बेस्ट होता है। तो आप सात में से किन्हीं चार को पिक करना है। तो एक बात तो जरूर है कि हांगकांग वोमेन्स की team स्ट्रॉन्ग है तो इनका तीन ऑलराउंडर ले लेंगे, लेकिन इनके चार ऑलराउंडर में से जो एक हम लोग पिक करेंगे वो क्या बेहतर हो सकता है या फिर अलग हो सकता है। तो जीएल पे भी आपको किस प्रकार कॉम्बिनेशन बनाना है, चलिए कॉम्बिनेशन पे बात करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूं।
जैसे कि फ्री में टी शर्ट वाला सारे लोगों को मैंने दिलवाया, जिन्हें अभी तक नहीं मिला वो ले सकते हो। टेलीग्राम चैनल पे वीडियो पिन होगा उनकी सहायता से। इनके अलावे भी कुछ जानकारी लेना हो, खासकर इस मैच के लिए अगर यदि आपको जानकारी लेना हो तो मैं सारे लोग का रिप्लाई देने वाला हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों आपको देखो यहाँ पर समझना है मेरे भाई, थोड़ा सा आप समय निकाल के समझो। हांगकांग वुमेन्स की टीम स्ट्रोंग है, पहले हांगकांग की ओर चलते हैं। हांगकांग यहाँ, अब यहाँ पर आपको समझना है बी चेन जो है गजब का स्पिनर है, कैप्टन वाइस इनके ऊपर जा सकते हो। बी चेन को आपको पिक करना ही होगा, कोई हाल में इनको ड्रॉप नहीं करना है तो नहीं करना। अब बोलोगे अगर यदि एक भी विकेट ना ले, पॉइंट ना दे, तो बोलोगे भैया आप ऐसा क्यों बोल रहे थे, तो वो अलग बात है, लेकिन जो हकीकत है मैं बता रहा हूँ। बी चैन को पिक करना है आपको। अब यहाँ पर इन तीनों के ऊपर मैं बात करूंगा अभी। चलो यहाँ पर केरी चैन लास्ट मुकाबले देखा जाए तो ये नहीं खेले थे, इनके खेलने के चांस थोड़ा सा कम है। वैसे इंजर्ड नहीं है, वैसे ये सीरीज जो है दो चार मैच का सीरीज है, दो मैच ऑलरेडी ये लगभग विन कर चुका है। तो यहाँ पर देखो केरी चैन अगर यदि ये खेलेंगे तो कैप्टन वाइस के बेस्ट टाइम, चलो मान के चलते खेलेगी केरी चैन को। इन दोनों को पिक करना है, बी चैन केरी चैन को पिक करना है, कैप्टन वाइस के बारे में सोचना है लेकिन पिक करना है। एम बी बी चवालीस परसेंट सिलेक्शन, लेकिन फिर भी इनको पिक करना है, कहीं डाउट नहीं, पिक करना है। जी ब्रेडली नहीं खेले हैं, नहीं खेलेंगे, इली भी खेलने के चांस कम है, खेलेंगे तो उसके बारे में मैं बता दूंगा। एम हिल, ये चार प्लेयर कोई भी बोल दे कि ड्रॉप करो, आपका गर्लफ्रेंड भी बोले कि भैया ड्रॉप करो तभी मैं मानूंगा, फिर भी नहीं ड्रॉप करना है, चारों को चारों को पिक करना है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं। अब देखो कई बार केरी चैन और एम हिल आ जाते हैं ओपन, लेकिन आशा करते हैं कि केरी चैन लगभग मैच में नहीं आती है, ज़्यादातर एन मिल्स आती है, तो यहाँ पर एन मिल्स, इतना प्लेयर को आपको पिक करना ही है। अब आते हैं यहाँ पर टी चू की बात की, इनका लास्ट का मैच देखो, हर मैच में ये दो ओवर डालते हैं, याद रखना, दो ओवर डालते हैं, अच्छा ओवर डालते हैं, सामने कमजोर टीम विकेटें ले सकती है। आर वेंकटेश की बात की, एक गजब का स्पिनर, अगर यदि ये चार ओवर की गेंदबाजी करेगा तो जबरदस्त भी कैप्टन वाइस का भी चॉइस बनेगा। कई मैच में ये एक ओवर गेंदबाजी करते, कई मैच में दो ओवर, कई मैच में चार ओवर। तो आर वेंकटेश की बात की, एक अच्छा चॉइस तो है। आई शहर की बात क्या, फास्ट गेंदबाजी करते हैं, पावर प्ले में गेंदबाजी करेगी लास्ट में, लगभग ये तीन ओवर इनका कंफर्म रहता, अधिकतर देखा मैंने इनका सारा स्कोर कार्ड। तो आई शहर एक अनुभवी प्लेयर है। अब टी चू की बात के देखो, ज़्यादा अनुभवी नहीं, एक उभरता हुआ सितारा, ठीक ठाक ऑप्शन है, हर मैच पे इस, इससे दो ओवर कराया जा रहा है, तो अगर यदि दो ओवर में विकेटें ले ले तो यहाँ पर महंगा पड़ सकता है। तो यहाँ पर आपको टी चू या फिर आई शहर या आर वेंकटेश के ऊपर जाना चाहिए, किन्हीं एक के ऊपर। आर वेंकटेश को पिक कर लो, स्पिनर है।
अब आई शहर को मैं इसलिए पिक कर रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ा अनुभवी है, हो सकता है टीचू के ऊपर भी आप जा सकते हो, यहाँ पर एक डाउट है और यहाँ पर हांगकांग के ऊपर कहीं डाउट नहीं होना चाहिए। अब कैप्टन वाइस के लिए बात बोल जाए, सबसे बेस्ट कैप्टन एम हिल, चार ओवर गेंदबाजी करती है, ओपन आती है। केरी चैन कई मैच में ओपन आती है, कई मैच में नीचे आती है, लेकिन चार ओवर की गेंदबाजी करती है, सबसे बेस्ट बल्लेबाज केरी चैन। दूसरा ये कैप्टन वाइस हो गया। तीसरा की बात किया, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर बी चेन, बी चेन एक गजब का स्पिनर, लगभग विकेट ले जाते, तीसरा कैप्टन वाइस। चौथा एम बीबी, ये भी गजब की गेंदबाजी करती है और पहले बल्लेबाजी करे हांगकांग तो एक बढ़िया बल्लेबाज है, थोड़ा रिस्की है, ये भी रिस्की है। वैसे तो हांगकांग वुमेन्स के सारे प्लेयर बेस्ट है, यहाँ तक कोई दिक्कतें नहीं आप लोगों को। वही दसवानी की बात के चार नंबर पे अधिकतर ये बल्लेबाजी के लिए आती है। अगर यदि इनकी टीम पहले बल्लेबाजी करे तो विचार कर सकते हो, पिक करना तो दूर की बात, थोड़ा सा विचार कर सकते हो। इनका एच यंग चेंग की बात की जाए तो देखो ये विकेट कीपरिंग करती है तो एक अच्छा चॉइस है, बल्लेबाजी काफ़ी नीचे आती है। शहजाद की बात किया, लगभग ये तीन नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आती है, कई बार ये ओपन करती है। पहले तो ये पार्ट टाइम गेंदबाजी भी करती थी, अब गेंदबाजी नहीं करती है, तो ये शहजाद एक बढ़िया चॉइस तो है। अब हम लोग चलिए बात करते हैं यहाँ पर जापान वोमेन्स के बीच। अब देखो इनका विकेट कीपर एक कानों को इसलिए पिक करें क्योंकि सात प्लेयर जो है हांगकांग का ऑलरेडी पिक कर चुके हैं, तो इस वाहन को पिक करना अनिवार्य है और ठीक ठाक ऑप्शन है, कई बार ओपन आती, कई बार नीचे आती है, तो ये लोग का टीम में फिर बदलाव होता है। अब बल्लेबाजी सेक्शन देखो, ई ओडा की बात किया, ठीक ठाक बल्लेबाज है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, लेकिन एच गोटो की बात किया, ये पार्ट टाइम गेंदबाजी कर लेता, साथ में ओपन आता, खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन फिर भी पिक तो करना बनता है। एक ओवर एक मैच में ये इन्होंने किया था, लगभग डोमेस्टिक में करता है। एस काटो इनके विकेट कीपर सॉरी ऑलराउंडर देखा जाए सबसे बेस्ट, एक, दूसरा, तीसरा, चौथा, चारों ऑलराउंडर के ऊपर निर्भर करेगा इनका मैच। अब देखो ये ओपन आती है, चार ओवर करती है, ओपन आती है, चार ओवर करती है, चार नंबर पे आती है, दो ओवर लगभग ये करती है, अपने टीम के कैप्टन है, चार ओवर भी कर सकती है। एस मियाजी की बात क्या, तीन ओवर चार ओवर लगभग करते हैं, ये भी कई बार ओपन या तीन नंबर पे आ जाती है और ये भी हर मैच में लगभग एक एक विकेट ले जाती है। तो भैया आप ही डिसाइड करो किन दो को पिक करना चाहिए। इनका रिकॉर्ड अच्छा है बल्लेबाजी से भी गेंदबाजी से भी। वाई याना गीता की बात किया, टीम के कैप्टन है, अनुभवी प्लेयर है, तो इनको पिक करना बनता है, लेकिन जापान वोमेन पहले गेंदबाजी करेगा तो ज़्यादा बेहतर है। ये चंडेल फास्ट गेंदबाजी करता, चार ओवर करती है, साथ में ओपन या फिर तीन से चार नंबर पे आ जाती है। एस मियाजी हर मैच में विकेटें ले रही है, तो आप ही डिसाइड करो भैया, ऑलराउंडर पे थोड़ी सी समस्या है।
फिलहाल के लिए तो मैं यहाँ पर ये चंडेल को पिक कर लूँगा, लेकिन यहाँ पर ये दोनों बुरा ऑप्शन बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है, तो दिक्कतें आ रही है। कैप्टन वॉइस आंख बंद करके फिलहाल एम हील और केरी चैन को यहाँ पर देने वाला हूँ। दोनों गेंदबाजी करता ओपन आता है, ये तो ओपन कन्फर्म आएंगे, इनके ऊपर थोड़ा शक है, कई बार ओपन नहीं आती है। ऐसा तो मैं टीम यहाँ पर बना दिया हूँ। अगर यदि केरी चैन नहीं खेलती है यहाँ पर दोस्तों, केरी चैन यहाँ पर नहीं खेलेगी तो एक यहाँ पर थोड़ा सा सुविधा तो हम लोगों को मिल ही जाएगा। यहाँ पर एस मियाजी को पिक कर लेंगे। अब जो डर रहेगा इसका एक ऑलराउंडर जो अपने टीम के कैप्टन है याना गीता से, बढ़िया है, बढ़िया है, ये बढ़िया है। अब एक से डर रहेगा, अभी फिलहाल हम लोगों को दो से डर है। अब ये मत समझना कि इनका सिलेक्शन कम है तो इनको ड्रॉप कर दे, इनका सिलेक्शन कम है तो इनको ड्रॉप कर दे, भैया तीनों बेहतर है, सबसे बेहतर तो ये है एस मियाजी, सेकेंड में आता है ये चंडेल। तो फिलहाल के लिए आपको ये टीम सेव करके रख लेना है। वीसी देखा जाए तो यहाँ पर केरी चैन दीदी को मैंने यहाँ पर बनाया हूँ। तो दोस्तों ये टीम मोस्टली देखा जाए बेस्ट और सेफ सटीक नजर आता है। अब इसमें जो चेंज होगा, कोई बड़ा प्लेयर ना खेले, टेलीग्राम पे तो अपडेट कर दूंगा, लेकिन भैया जीएल का टीम बनाना चाहते हैं तो जो मैंने बताया उस पर फोकस जरूर करना। हाँ, कैप्टन वाइस इन दोनों से बेहतर कोई हो नहीं सकता, हमें लगता है। अब वैसे तो ये भी बढ़िया है, ये भी बढ़िया है। अब एक ही ओवर में दो तीन विकेटें ले चले जाए, चार ओवर गेंदबाजी करे, चार विकेटें कोई गेंदबाज ले चल जाए, वो अलग की बात है, लेकिन सेफ सटीक और देखा जाए एक PREDICTION के तौर पे तो ये दोनों बेहतर है। तो दोस्तों ये टीम आपको सेव कर लेना चाहिए, लगभग सौ परसेंट ये टीम हमारा फाइनल होने वाला है। फिर भी आपको टेलीग्राम टीम का वेट करना है, मैं फाइनल टीम दे दूंगा। क्लेश हो जो हो, बहुत सारे भाइयों को दिक्कतें भी आ जाएगी, हो सकता है खुद से खेले और दिक्कतें आ जाए, तो विन करेंगे साथ में, लॉस करेंगे साथ में, और चलेंगे पूरे Domestic Playing11 फैमिली आगे भी साथ में। तो दोस्तों मैं अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।